प्रश्वाप प्रश्वाप प्रश्वाइब जो जा रहा है और जी सुभा सुभा का ना कुछ ऐसा नजा रहा है और सबसे पहले दोस्तों गुड मॉर्निंग सुपरभात कैसे आप लोग उमीद करते अच्छे होंगे मैं भी बहुत बढ़िया हूं और हमारी चार दा म्यात् पूरा हो चुका है और अभी अभी लास्ट यात्रा हमारी बची हुई यमनोत्री धाम के और तो आज वहां चलते हैं और अपना कैम्प रात में यहां लगा था अच्छा लगा बट यहां पे ना रात में बहुत ज्यादे ठंड होती है तो जिसे आपको कैदारनाथ में साथ यमनोत्री माता का और जल्दी सब्सक्रा कैंप करतें अपना समान पुरा विखरा हुआancing में यार पुरा समान विकरा हुआ ठीक से प्रक्ट प्यूज्स करतें पिर निकलते ओंगे नीचे तो सफर सुरू करेंगे तो भी अपना यहां सफर सुरू हो गया है अपना समान शब सारा पैक हो गया चलते है नीचे यहां पर रस्टूरेंट नीचे में वाय तो भीजिस भाहिया ने रहने के लिए और कोई चार्ज भी नहीं लिया तो उनके हिए होटल में कुछ कहना खाते हैं नाशता करते हैं आघ नास्ता बहुड़ेगा है दो भाया आलू प्राथा है एक पीस दे लू ठीक है जी थे नास्ता करते हैं फिर यहां से और निकलते हैं पईदली चलना पड़ागा पॉस किलमिटर ऊपर कितना प्या टायम लग जाएगा जो खालें आपना नास्ता हो रहा है और यह जो प्यास था तो मनें बढ़ा प्याज भई आप ले जाओ अभी दावट प्यास खा लेंगे ठीक है नस्ता करते हैं और फिर यहां से निकलेंगे इनका प्राइस कितना फिप्टी रुपीज फिप्टी रुपीज वाव गरम-गरम प्राथे छोले तो अभी अपना मस्त क पैसे खतम हो गए तो मेरे प्याटियम में पैसे तीन-चारसो भी यह ने भीजा मेरे तो मुझे चलना है और पैसे निकालना है तो इस साइड रास्ता है बट इस साइड चलना है तो थोड़ा बैक जाना पड़ेगा तिन-चारसो मीटर फिर वहां से पैटियम से केस निकाल निकालने है ना इस साइड से पैसे पैटियम से साथ निकालने है ना ओके ठीक है बईया चलते हैं तो यह अपना पैटियम और कितना जादे बाइलेंस वह आप देखिए लोग ठीक अभी यह निकालते हैं पांचो पर निकालने का चार्ज भीया ठीक है जादे नहीं है ठीक है निकाल दो पांचो पिया तो यह राजी अपना 500 और यह ना उमित्ता दो दीन चल जाएगा दो य मैंनेज करके खर्च करना है ठीक है और आप आप फाइनली सपर शुरू हो गया यहां से पांस किलो मीटर पहाड पर चड़ना है दो बेग है कोई दिक्कत नहीं जब केदार नात बाबा का दर्सन कर सकते है 18-20 किलिमेटर पर चड़कर तो यह तो पांसी किलिए मीटर है अम अच्छा देखें पाफिल ऑभाइसाब अबना जिते जैसे आगे बढ़ रहे हैं खूब सुरा सा नहारा दिखना सुरू हो गया है वाव सुर्ण से कम नहीं वाई यह सब नहारा वच्छा ना बैटके जा रहा है मैं आपको उनसे मिलाता हूं है यह सब अजाल यह झाल भचे यह है अग 11ग है पहाल है सब्सक्राइब और आपना जब यमनोत्री माता का दरसन करने उपर जाते हो तो आपना जस्त रास्ते से बहुत नजदी किया है यहां ना मता बहुत रही है और यहां ती जो मांटेन का भ्यू दिखता है वह मैं नेक्स लेवल का दिकता आप यहां बैठके बहुत साहे लोग बैठते हैं यहां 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 भी आप देख सकते हो कितने जादे रस हैं अगर आप घोड़े पर बैठके आते हो तो उनका जो चार्ज है वह आपको 2000 रिप्या लेगा अगर आप घोड़े पर मताओ यार अगर आने माश समर तो फिर आप घोड़े का यूज करो चरक आपर अपना एक किलमेडर काषब पुड़ा होगा है और नवी च्रक मेंटय सो नाप वा अब आपना 3 km आप पुरा हो जुगा है बट रस जादे है अब देख के लिए लगा भाई वह देख को जितने आप अपर दुटने जादे नेचे जाए है और साइड में केरफ ली यहां पर भोले ना ठेल देते हैं कभी-कभी कितना ज्यादा भीर है भाई तो सुबस्ते हमने एक गंड़ा से जादे चल लिया है बट अभी पता चला कि हमने आधा रास्ता ही कवर किया है अब यहां देखो अब गोड़े जो आते हैं वह अब इस साइट से ऊपर चले जाएंगे और जो पैदल वह इस साइट यहां चले जाएंगे यमनोत्री 2.5 किलो मेटर ठीक है चलते हैं अब जातरा करते करते बहुत जादे ठक गए है और अभी देख रहे हैं कितना दूर है यहां साब देखे सकते हो वह आपको दिखाई पड़ता होगा बट वह मंदीर है या नहीं है उनसे आगे भी होगा पता नहीं बट पहले वहां चलते हैं और थो इतना जादे फूलने लगती है इसलिए कितना प्यारा भी हो यहां से तो चार के लोग मीटर बाद आपको मिलेगा यहां भैरा बावा का मंदीर ऐसा कहा जाता है कि अगर आप यहां पूजा नहीं करते हो तो आपकी यात्रा अधुरी रहती है ठीक है पहले चलते हैं यहां करना करते हैं आड आप आपड़ों कि अधिस घागम आप अपर अब डेख सकते हो फिर यह कहां से फिर ना अब देख सकते हो फिर यहां से बहुत उपर पहार है वहाँ चलना पड़ेगा ठीक है चलते हैं मायमनोत्री के नाम लेकर जय मायमनोत्री तो फाइनली सुबह से तीन घंटा चलने के बाद मायमना का मंदिर दिखने लगा है अब दिल में जादे उमीज जगी है कि आप सुबह से चलने इतना महिनत किया और यात्रा सफल हुई चीक है चलते है जल्दी से और इधर अब ठंड भी बहुत जादी लगना शुरू हो गय जादीर निचे मिचे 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 हाला निचे मिचे तो लाई जोटिए पार जोचा ये का सबस्दी अगा जयाया बादा किया आठो के आका जाघ जोड़ नोगार की लगा है ये तोरे अटेल आगो पर गदरा आराव सिक्ष्टराउ जाराव किदार्नाथ बद्री लाथ मन धाम से जाले हैं याँ तरिया था दाम में भीड़ है सारदालो बड़े बड़े हैं यहापे अधियो तर वह से मंजिर तक आने में लगपग आते गंटे का टाइम नाई गाईक अई आप आऊ अई अई यूआ है अगर घंगर अगर आख किया है इंद हिं जे जूपर आओ आख किया हैं इसका है प्लाव08 तो बाइड विर द्याठ किलुकर दो के सरी मजिल करने हैं में में जाधि करे विम्ना जुटता संब हो चुग incarnий कि मैं यादे कि जादे फीले याध्स तो मुझे ना आज बताने में बहुत जादे खुसी हो रही है हमने उनीज साल के उन में चारो धाम की आत्रा पुरी कर ली चीक है और अभी यहां दस मेट बैठते हैं और चारो धाम की आत्रा को समन करते हैं बाबा के दारनाथ बाबा बदरी नाथ और मा गंगोत्री और मा यम्म दुश्वी चार धाम क्यात्रा हमाई पूरी इवी ठीक है बहुत सुकून सा मिल दा है अब दिल में चारो अभी काया और अभी न तो ज़िए हैं यहां पे केम्प लगाया या ना लगाया जा है विदाउट परमिसन का तो सर बोले मंदिर परिशर वालों से पुछो एक पुझारी ज्यात तो उनसे पुछते अगर देंगे परमिस्वन तो रहेंगे नहीं तो फिर नहीं रह सकते बिदाओ कुमिसर कानम ठीक है तो जी अभीन एक बैर डिशें बैर निश्यात है कि जो मंदिर परिशर के अध्यक्त है उनसे हमने पूछा दोने का कि आप यहां कैम लगाओगे बगल में मंदिर है तो यह मंदिर परिशर हो गया तो आप यहां से थोरी दूर जाए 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 दो मतलब यहां से 1 km है एक ग होटल भी आरात में खाना भी खालेंगे और मस्त का टेंट लाकर सो जाएंगे फिर 5 km यहां से चलना पड़ेगा जितना आए वहां फिर चलना पड़ेगा कोई नहीं जी मायमनोतरी की जाए चलते हैं तो आपका छटकु ना भीन चुका है और यार आज पका फिवर आएगा और बारीश भी होड़े यह बहुत जादे यार अभी पांच क्रिमिटे चलना बारीश भी तेज हो रही है पुरा भीन चुका हूं में यार और यहां सब आत्मा आत्मा बनके घुम रहे हैं वह वाइट क्लड़का जो पन्नी होता है वह सब ओड के घुम्रे जों आयमना मया सब्सक्राइब करना बनता है और अबना मैं जो आपको बोलता हूं गुद नाइट बाबा टेक्या नहीं भाई यह नहीं बोलना है वनली जाहिन या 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 या